Hello everybody, welcome to Magnet Brains, मैं हूँ Anisha, आपकी अपनी English Educator और आज मैं start करने वाली हूँ Class 7 की UP Board की जो आपकी English Book है That is Rainbow Book, उसका Chapter No.6, A Good Citizen और इस Chapter के आज मैं cover करने वाली हूँ Comprehension Questions and Answers इससे पहले मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो रेडी करके दे दिया है जिसमें इस पूरे Chapter का Line by Line Hindi में explanation है, अनुवाद है और इस वीडियो के बाद एक और एक नए वीडियो में इसी Chapter की Book की Textual Exercises भी मैंने आपके लिए रेडी कर ली है, जो मैं आपको देने वाली हूँ तो दोनों वीडियो को आपको देखना बिलकुल नहीं भूलना है And now, let's begin with our questions and answers Question No.1, Where did Rachel go for her vacation? इस Chapter में एक लड़की की बात करी गई है, जिसका नाम है Rachel तो कहा जा रहा है कि Rachel कहा गई थी अपने vacation के लिए याने छुट्टियां मनाने के लिए So the answer is, Rachel went to Mysore with her parents on her vacation So Rachel कहा गई थी, Rachel गई थी Mysore जो की एक जगा है करनाटिका नाम के राज्य में हमारे देश भारत में ही वहाँ गई थी अपने parents, अपने माता पिता के आपनी vacation, अपनी छुट्टियां मनाने क्यों क्योंकि Mysore में उसके aunt and uncle याने चाची चाचा दोनों रहते हैं वहाँ पर Uncle and aunt याने चाचा चाची वहीं पर रहते हैं तो वहीं पर वो गई थी घूमने और वहाँ पर वो ब्रिंदावन गार्डन उसने घूमा Next question, why were Rachel and her parents excited? Rachel और उसके parents याने उसके माता-पिता बहुत excited याने उचसाहित क्यों थे? So the answer is, Rachel and her parents were excited because they were going to visit ब्रिंदावन गार्डन तो Rachel और उसके parents याने उसके माता-पिता बहुत उचसाहित इसलिए थे क्योंकि वो लोग कहां विजट करने वाले थे? कहां गूमने जाने वाले थे? ब्रिंदावन गार्डन और ये गार्डन मैसोर में ही है और साल में, पूरे साल में लगबग 20 लाख लोग इस गार्डन को विजट करते हैं, गूमने आते हैं Next question, what did Rachel want to make for herself? What did Rachel want to make for herself? So the answer is, Rachel wanted to make a bouquet of garden flowers for herself, जब रेचल ब्रिंदावन गार्डन गूमने गई तो उसने वहाँ पे बहुत सुन्दर सुन्दर फूल, फवारे, फ्लावर्स, फाउंटेन सब देखे लेकिन ये सुन्दर फूल देखके, रेचल का मन लल्चा गया और वो कहती ही, वाव कितने सुन्दर फ्लावर्स हैं और फिर वो क्या चाहती थी, वो चाहती थी अपने लिए एक बुके बनाना, याने उनी फूलों को तोड़-तोड़के, वो अपने फूलों का गुल्दस्ता बनाने चाहती थी, उसी गार्डन के फ्लावर्स, याने फूलों से फॉर हरसल्व याने खुद के लिए, लेकिन ये चीज उसको नहीं करने चाही थी, क्योंकि अगर आप एक अच्छे नागरे को, एक गुट सिटिजन हो, तो आप सारवजनिक स्थानों पर, पब्लिक प्लेसे पर जब आप जाते हो, तो वहां की सुन्दरता खराब नहीं करते हो, और फूल तो बिलकुल तोड़ने भी नीचे क्योंकि उसी से जगा की सुन्दरता बढ़ती है, next question, how did the old man fall and who helped him, ब्रिंदवन गार्डन में ही जब वो लोग गार्डन पूरा घूम के बाहर निकल रहे थे, तो उन्होंने देखा कि एक old man, एक बुज़ूर्ग आदमी ट्रिप हो गया, याने कि ठोकर खाके fall, या fell down, Rachel's aunt ran and helped him, तो जो old man था, वो ट्रिप हो गया, याने ठोकर खाकर fell down, याने गिर गया, तो Rachel's aunt ran and helped him, तो जो Rachel की aunt है, जो Rachel की चाची है, वो दोल कर भाग कर जल्दी से गई और old man की उन्होंने help करी, मदद करी, जब तक दूसरे लोग तो खड़े हो के सोची रहे थे कि अरे नागरिक की निशानी है, quality, विशेशता है, कि आपके आसपास, अगर कोई भी trouble में, कोई भी मुसीबत में है, तो आपको उनकी मदद करनी चाहिए, तो आपको उनकी मदद करनी चाहिए, तो आपको उनकी मदद करनी चाहिए, और इस से आप क्या बनेंगे, एक good citizen याने की अच्छ नागरिक बनेंगे, next, what must we do when we see anyone in trouble, जब भी हम anyone याने किसी को भी trouble में, परिशानी या मुसीबत में देखते हैं, तो what must we do, तो अब हमें क्या करना चाहिए, so the answer is, we should go to them and always help them who are in trouble, तो हमें उनके पास जाना चाहिए, और हमेशा उनकी help याने मदद करनी चाहिए, जो भी लोग trouble में हैं याने मुसीबत में, परिशानी में, और कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप उनको जानते हैं कि नहीं जानते हैं, जब अगर कोई बुजर्ग व्यक्ति या कोई भी परिशानी में हैं, तो आप उनकी मदद करिए, और इसी से आप एक good citizen याने एक अच् विशिष्टा हैं होती हैं, एक अच्छे नागरिक की, बहुत important question है, 100% exam में आने किसके chances हैं, so the answer is, the qualities of a good citizen are, अब वो विशिष्टा हैं जो एक अच्छे नागरिक की होती हैं, वो हैं, number one, a good citizen should always be ready to help those in trouble, एक अच्छा नागरिक हमेशा ready, याने ready होना चाहिए, उन लोगों की help करने के लिए, जो लोग trouble में आने की मुसीबत में हैं, परेशानी में हैं, number two, a good citizen should take care of people around him or her, एक अच्छा नागरिक अपने आस पास, around मतलब चारो तरफ आस पास, उन सभी लोगों की care करें, देखबाल करें, जो उसके आस पास हैं, जिस तरीके से हम हमारे family, अपने प पर हैं, कहीं पर भी हैं, अगर हमें लोगों का खयाल रखना चाहिए, हमें गाड़ी धीमे चलाने चाहिए, धीरे चलाने चाहिए, ताकि हमारी वज़े से किसी को trouble ना हो, also कोई अगर मुश्किल में हैं, तो उनकी हमें जल से जल मदद करनी चाहिए, and last point is, a good citizen should respect public property and maintain cleanliness in their surroundings, एक अच्छा नागरिक को किसका सम्मान करने चाहिए, किसकी respect करनी चाहिए, public property की, यानि सारवजनिक प्लेसे, सारवजनिक चीजों की, आप किसी भी public place, किसी public garden में, road पे, school, hospital, इन जगाओं पे जाके, उन जगाओं को गंदा है, खराब नहीं कर सकते, आपको क्या maintain करना ह है, आपको maintain करना है, cleanliness, यानि साफ सफाई, जिस तरीके से आप अपने घर को साफ रखते हैं, उस तरीके से आपको अपना पूरे surroundings, अपने चारों तरफ अपना परिवेश साफ रखना है, क्योंकि जिस तरीके से घर आपका है, आप अपने घर को साफ रखते हैं, उसी तरी किष्टा है okay and with this we come to the end of this session I hope आपको question and answers अच्छे से समझ में आ गए होंगे आप चाहे तो हमारा जो वीडियो से वो YouTube पर देख सकते हैं जो वहां ना मिले तो हमारी website पर जाये which is magnetbrains.com also do not forget to like subscribe and share our YouTube channel तब तक के लिए bye bye and take care